आप सभी का आसा करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे आर्मी पब्लिक स्कूल के करेंट फैर्स में सबसे इंपोर्टेंट जो भी करेंट फैर्स से मोई डिसकस कराया जा रहा है तो यहां से कोश्चन देख लिजिए पोशन अभियान यह जो स्कीम है इंडियन गवर् related है तो यहां से आप देख लो यह related है women ministry of women and child development के द्वारा यानि की MWCD के द्वारा यह जो है चलाई जाने वाली scheme है और इसकी minister कौन है तो इसकी minister है इसमृति जुवैन इरानी यहां से आप उनकी photo भी देख पाओगे जी हां यहां से photo भी देख लीजिए इनका aim है कि यह जो भी बच्चे में problem आ रही है mal functioning आ रही है nutrition कम बच्चों में हो रहा है तो यह महिलाओं में और जो बच्चे में sorry जो छोटे बच्चे हैं लड़कियां हैं और महिलाओं में कि साथ साथ जो छोटे बच्चे हैं उनके अंदर यह वेट जो है कम हो रहा है उसको यह ठीक करने के लिए रोसन अभियान इन्होंने जारी किया है एक question मैं आप लोगों से पूछ लेता हूँ फिर आगे बढ़ेंगे आपको बस उस ब्रेटिस गवर्नर जेनरल का नाम बताना है जिसने इंडिया की capital को डेली से कलकाता से डेली इनोंने जो है shift कर दिया था कलकाता से डेली capital shift करने वाले कौन थे लुइस मांट बेटल लॉड करनिंग लॉड हास हर्डिंग या फिर हैस्टिंग वैरन हैस्टिंग ने किया था यह नीचे कॉमेंट करके आप लोग बताईए चारों में से कौन सा option करेक्ट है हम लोग बढ़ेंगे next question की और उससे पले एक और छोटी सी information दे दो यहां से देख लो आप Global Clean Energy Action Forum यह जो है इंडिया यहां पे इनोंने बात रखी है आपको यह question पुछा जा सकता है कि यह Global Clean Energy Action Forum जो है यह कहां हुआ था कहां पे इसकी meeting की गई थी तो यहां से देख लिजे पेंसल वालियां में हुआ था और यह US में है यानि की United State of America में यह हुआ था और इंडिया की representative भी यहां पे मौझूद थे और यह green house को कम करने की बात इनोंने इंडिया की तरफ से रखी थी एक और question आप लोगों से पूछ लेता हूँ High Altitude Research Laboratory in India it's situated in कहां पे है स्री नगर, गुलमर, लदाक या पहल गाम में नीचे comment करके इसका भी आप लोग answer दिजेगा और आगे बढ़ते हैं और questions की start करते है current verse की उससे पले आप लोगों को बता दूँ आप मेरे handwritten notes लेना चाहते हो आखरी के एक 15-20 दिन जो भी बचे हुए है उसमें अच्छी से तैयारी करना चाहते हो अगर आपने कुछ भी नहीं पढ़ रखा है तो मेरे handwritten notes आपके बहुत काम आएगा 150 में आपको प्रभाइड कर दिया जाएगा यहां से मेरी email id देख लो yourmethonsing at the rate gmail.com पे mail कर लीजे इंस्टाप पे हो तो मुझे follow कर लो at the rate imethonsing फिलाल question क्यों बढ़ते हैं question आपके सामने यह रहा who has been recently given a copy of asamese dictionary hemkos in braille sorry यह braille lippy के बारे में बात हो रही है कि braille lippy में asamese dictionary को किसने जो है दिया है तो यह देख लेते हैं नरेंद मोदी, सजीन तेंदलुकर, अमिता बसन या रतन ताटा यहां से आप देख पाऊगे answer नरेंद मोदी है न्यू देली, जैन्त बारू जो इन्होंने जो है नरेंद मोदी को यह dictionary आसामी dictionary जो है दिया जो कि braille में भी होगा ताकि बच्चे असानी से पढ़वाए कौन से film maker को जो है J.C. Daniels Award 2020 दिया गया है तो K.P. K.O.R.A.N. को यह दिया गया है याद रखिएगा तो आपको बताना है Public Administration में जो है Dr. Rajendra Prasad Memorial Award मिलता है यह भी release किया गया है आगे बढ़ेंगे next question की ओर Satyandr Singh Lohia Hailing from which state has become the first paraswimmer to cross North Channel North Channel को पार करने वाले पहला paraswimmer कौन बने हैं वो कहां से आते हैं इनका नाम कहा है Satyandr Singh Lohia यह कहां से आते हैं हिमाचाल प्रदेश, जार्खन, हर्याना या MPN की मध्रदेश से तो यहां से आप इसका answer देख पाओगे, यहां से देख लिजिए International Dibhyang Paraswimming Satyandr Singh Lohia has created history इन्होंने जो है North Channel को पार करके जो है history create कर दी है यादर कियेगा इस बात को कितने टाइम में किया है 36 km को इन्होंने पार किया है 14.39 आर में इन्होंने जो है इसे क्या क्या था पार कर लिया था और यह किस state से related है यहां से आप देख पाओगे फिलाल अगली question की और में लोग पढ़ते है मेराज अहमद खान who has in a news recently associated with which sport तो देखिए यह shooter से है यादर कि यह भी question exam में साइथ पूछा जा सकता है आपसे अगली question की और हम लोग बढ़ते है who has won the first gold medal for India in commonwealth game 2020 तो देखिए मीरा भाई चानु चिरोने gold medal जिता था आगे बढ़ेंगे अगली question की और from where has a navy chief recently launched indigenous support vessel INS, Nistar and Nipun कहांपे किया गया है विसाकापत्नम, कंडला चैन्नाई या मुंबई में इसका answer आप यहां से देख पाओगे यह देख लोग आप चीहा इन्होंने जो है INS, Nipun और विकरान जो है नेवी में deploy कर दिया है और यह हुआ है विसाकापत्नम में कहां हुआ है विसाकापत्नम में और अगले question किया हम लोग बढ़ते है India has decided to participate in a mega aerial warfare exercise pitch black to be held in which country तो Australia में यह होने वाला है देखे Australia, Japan, Russia के साथ हम लोग सिंगापूर और भी कुछ friendly country है पंगलादिस हुआ इनके साथ हम लोग military deal बगएरा करते रहते है अगले question कियो हम लोग बढ़ते है between India and which country X win back 2022 has been organized तो यह वितनाम में होगा हम लोग वितनाम के साथ भी tie जो है अच्छे कर रहे है अगले question कियो हम लोग बढ़ते है Amazon has announced to set up its first solar power plant in which Indian state कौन से Indian state में ये जो है solar power plant जारी करेगा लगाएगा ये मनेपूर, नागा लेंड, तमिल नाडू या राजस्थान में solar power plant की बात हो रही है Amazon की तो देखिए ये इंडिया में फॉर्म करने वाले हैं और ये जो मेगावाट होगा वो 420 मेगावाट जो है energy produce करेगा और यहां से आप देख पाओगे वेटे मिनट, राजस्थान में ये होने वाला है यहां से भी आप देख सकते हो अगले question के लिए बढ़ते हैं वियर हैज मारूती सूज़की इंस्टॉल एस लार्जेस 20 मेगावाट सोलार पाव जो प्लांट है यह मारूती सूज़की ने इंस्टॉल किया है यह मानेस वर हरियान में किया है Amazon ने कहां किया है राजस्थान में अगले question के बढ़ते हैं वियर हैज दा इंडियन आर्मी फ़र्स्ट ग्रीन सोलार एनर्जी प्लांट हैज बिन गिवेन तो यह भी सिक्किम में लगाया गया है इंडियन आर्मी के बाद के हो रही है तो सारे चीज़ों को आप pen paper पे note down जरूर कर लिजएगा तो उनका नाम बताना है आपको यहां से देख लिजए नटवरलाल, हिराबाल, भगवती, गुलाम हुसन या फिर नागेशवर सेयद फैजल अली तो इसका जो right answer होगा यहां से देख सकते हो आप एल नागेशवर राओ ने ये काम किया है right answer आपका क्या हो जाएगा option, wait a minute जी हाँ, यह option B आपका क्या होगा correct हो जाएगा अगले question के हम लोग बढ़ते हैं next question आपके सामने ये रहा who has been made the vice president of international chase federation विसुनात आनन जो है vice president बनाए गए है international chase federation के who has been appointed as director in prime minister office स्वेता सिंग को जो है बनाए गया है director in prime minister's office और finally previous question of the day की बारी है यहां से देख लिजे the Delhi Lahore bus is officially known as इसको कौन सा नाम दिया गया था मैत्री बस ये तो नहीं होना चाहिए बंगलादेश के साथ हम लोग जो भी tie up करते हैं वो मैत्री के नाम से होता है तो इन चारों options में से कौन सा होगा देख लिजे आपका correct answer नीचे होना चाहिए मैंने आप लोगों को जो भी question बताया प्लीज उसे recall जरूर करते रहें घर पे आपके exam के point of view से बहुत important रहने वाले हैं ये paper एक और बात अगर वीडियो आपने यहां तक देख लिया है अगर आपको top 50 का वीडियो चाहिए तो नीचे comment करके top 50 वाले part 2 जरूर रिलीज कर दो आप लिख दो तो मैं रात तक इसे रिलीज करने की कोशिस करूँगा फाइनली फिर से बता दूँ 150 में आप मेरे हैंडिटेंड नॉट्स ले सकते हो यहां से मेरे email आड़ी और इंस्टा आड़ी आपको दिख रही हो की तो mail कर लिजे या अंस्टा पर message कर लिजे Thank you so much